अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स होप्स हो कि आप सब खैर खैरियत से होंगे और फिज़िक्स के लेक्चर एंजॉय कर रहे होंगे। तो स्टूडेंट्स इस वीडियो इस वीडियो में हम करेंगे जो थर्ड मैकेनिज्म ऑफ हीट है जिसका नाम है रेडिएशन, हम उसको डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट हमने पढ़ा था ट्रांसफ़र ऑफ हीट क्या होती है, हमने उसको डिस्कस किया नाइन पॉइंट वन के अंदर। फिर हमने कंडक्शन के बारे में पढ़ा, कंडक्शन के बारे में पढ़ने के बाद हम पढ़े पढ़ा हमने कन्वेक्शन के बारे में। तो जो थर्ड जो सुना हम क्या है, जो third mechanism of transfer of heat है वो है रेडिएशन। तो स्टूडेंट्स बेसिकली you know एक क्वेश्चन अराइज होता है कि सूरज की जो एनर्जी, जो हीट एनर्जी है वो हम तक पहुंचती किस तरह से है। अब सन है, ये मैंने बना दिया सन और ये मैंने बना दिया एक अर्थ। इमेजिन कर लें, चलिए टेढ़ी सी अर्थ मैंने बना दी है। अब सन की जो हीट एनर्जी है वो हम तक पहुंच किस तरह रही है। हमने देखा कि जो सॉलिड है उसमें हमें मीडियम की ज़रूरत होती है, वो पार्टिकल्स मूव ज़्यादा करते हैं, हम और हीट एनर्जी देते हैं, पार्टिकल्स और ज़्यादा मूव करते हैं, उनके एम्पलीट्यूड बढ़ जाता है तो कंडक्शन हो जाती है। फिर वो दूसरे पार्टिकल को छेड़ते हैं, फिर further so on heat energy transfer होती रहती है। नेक्स्ट आगे कन्वेक्शन। कन्वेक्शन में क्या होता है, वो भी मीडियम की ज़रूरत है, हम लिक्विड्स में करते हैं या गैसेस में करते हैं। पार्टिकल्स को हीट एनर्जी दी जाती है, पार्टिकल एक्सपेंड हो जाते हैं, उनकी डेंसिटी कम हो जाती है, फिर वो गर्म जगह से ठंडी जगह पे, यानी कि area with high pressure high energy, उससे जाके लो एनर्जी वाली जगह पे चले जाते हैं। तो लेकिन जो थर्ड, अब नहा तो यहाँ पे हमें हमारे और सूरज के बीच में कोई क्या कहते हैं इसे, ना कोई सॉलिड चीज़ है ना कोई लिक्विड चीज़ है, तो हमारे बीच में वैक्यूम है। वैक्यूम मीन कुछ भी नहीं, जब जहाँ पे कुछ नहीं होता उस जगह को हम वैक्यूम कहते हैं। Air is not a vacuum, ये रूम वैक्यूम नहीं, क्यों? इसमें एयर मौजूद है। वैक्यूम का मतलब जब हर चीज़ निकाल दी जाए। अब क्या होता है, जब वैक्यूम भी नहीं है, सॉरी वैक्यूम है सिर्फ, कोई कोई स्टे कोई मीडियम नहीं है, तो फिर हीट एनर्जी कैसे हम तक आ रही है? वो आ रही है बाय मीन्स ऑफ रेडिएशन। ठीक हो गया, वो किस तरह आ रही है? बाय मीन्स ऑफ रेडिएशन। यानी कि रेडिएशन क्या है, basically is a transfer of heat. मैं इसको ट्रांसफर एक्सप्लेन कर देता हूँ रेडिएशन को। Transfer of heat in a form of electromagnetic waves.
ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स बच्चों, ये जो कॉन्सेप्ट है ये आप पढ़ेंगे टेंथ के अंदर थोड़ा सा या फर्स्ट ईयर के अंदर, लेकिन आप बस ये समझें कि कोई ना कोई, हाँ आप ये गैस लगा लें इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेट का कोई ना कोई रोल है इसमें, बस आप सिंपल अपने लिए इस लेवल के लिए इतना ही है। तो बच्चों transfer of heat in the form of electromagnetic waves, यानी कि सन की जो हीट एनर्जी है वो हम तक किस शेप में पहुंच रही है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक शेप के, यानी कि शेप में पहुंच रही है। अब क्या होता है कि ज़ाहिर बात है ये वेव्स की शक्ल में आ रही है, तो जो सन की जो वेव्स है वो यानी कि जो रेडिएशन है वो फर्दर थ्री टाइप्स की होती है हम तक। एक होती है यूवी, जैसे हम कहते हैं अल्ट्रा वायलेट, जो बहुत ख़तरनाक होती है। एक है जी इंफ्रारेड और एक है लाइट, जो सूरज की एनर्जी, लाइट एनर्जी हम लेते हैं। अब जो यूवी सबसे ज़्यादा, फॉर एग्जांपल मैं इनको स्केच करूँ कौन से ज़्यादा ताकतवर है, जो लाइट है वो ज़्यादा पावरफुल है इंफ्रारेड से, यानी कि इंफ्रारेड रेज हमारी बॉडी को नुकसान नहीं पहुंचाती, लेकिन जो लाइट है वो बहुत कम पावरफुल है यूवी से, यानी कि अल्ट्रा वायलेंट से। ठीक हो गया, तो ये हमारी बॉडी को नुकसान पहुँचाती है। इस वजह से कहते हैं जो ग्लोबल वार्मिंग है, अल्ट्रा वायलेंट रेज ओजोन इसको फिल्टर नहीं करती, तो ये हमारी बॉडी पे डायरेक्ट नुकसान पहुंचाती हैं। <coughs> अब क्या होता है कि जो लाइट है, अब हमें किस तरह पता चलेगा कि किसी चीज़ की एनर्जी कैसी है, तो उसके डिपेंड करेंगे उसकी फ्रिक्वेंसी के ऊपर, वेवलेंथ के ऊपर। जिस चीज़ की वेवलेंथ बड़ी है तो उसकी जो है क्या कहते हैं एनर्जी कम है, जिसकी वेवलेंथ छोटी है उसकी एनर्जी उससे, यानी कि फॉर एग्जांपल ये मैं ले रहा हूँ इंफ्रारेड, इसकी वेवलेंथ ज़्यादा है। फिर आती है लाइट, लाइट की वेवलेंथ इंफ्रारेड से कम है। फिर आती है यूवी, इसकी वेवलेंथ बहुत शॉर्ट वेवलेंथ होती है। अच्छा, वेवलेंथ है क्या बच्चों? एक क्रस्ट से दूसरी क्रस्ट का डिफरेंस, इसे कहते हैं वेवलेंथ। यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस, यहाँ से यहाँ तक का डिफरेंस। तो जितनी वेवलेंथ छोटी होगी चीज़ की उतनी एनर्जी क्या होगी, ज़्यादा होगी। तो यूवी की वेवलेंथ सबसे छोटी होती है। ये मैं आपको समझाने के लिए जो मैंने आपको डायग्राम एक्सप्लेन कर दी जो यहाँ पे बनी हुई है बच्चों। अब क्या होता है कि दुनिया में, कायनात में जितनी भी चीज़ें हैं ना, वो they are continuing radiating. Even के हमारे रूम में भी जितनी चीज़ें आप ऑब्जर्व करेंगे, आप इलेक्ट्रिक बल्ब ले लें, वो भी रेडिएट कर होता है। कायनात में जितनी भी चीज़ें हैं वो रेडिएट कर रही होती हैं, लेकिन डिपेंड क्या करता है उनकी रेडिएशन पे कि उनके पास हीट एनर्जी कितनी है, नंबर वन चीज़। दूसरी चीज़, वो जहाँ जो सराउंडिंग में रेडिएट कर रही हैं उसका क्या टेम्परेचर है। तो पहली चीज़ ये कि everything in the universe is radiating, यानी कि वो रेडिएटिंग कर रही हैं, और रेडिएटिंग रेडिएशन डिपेंड किस पे करते हैं।
Let me raise it, यहाँ पर लिख लेता हूँ मैं, everything in the universe is radiating continuously लिख लें आप। अच्छा, क्वेश्चन होता है कि सर मुझे बताएं कि एक बर्फ़ कैसे रेडिएट कर रहा है। तो बेटा ऑब्जर्व करें, एक बर्फ़ है, उसका टेम्परेचर है ज़ीरो डिग्री सेंटी, सॉरी आप कर लें twenty degree centigrade, minus twenty. तो दूसरी का क्या है, माइनस थर्टी। तो किसका टेम्परेचर ज़्यादा हुआ है, इसका। तो ये अपनी जितनी भी बची कुची एनर्जी है ये इसको देगा और तब तक देता रहेगा जब दोनों कहाँ तक ना हो जाए, पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड ना हो जाए, तब तक दोनों का टेम्परेचर, एवरेज टेम्परेचर दोनों का सेम ना हो जाए। तो इस वजह से आप अंदाज़ा लगा लें कि हर कायनात की चीज़ रेडिएट कर रही है। अच्छा, क्वेश्चन ये अराइज होता है कि सर how, चलो रेडिएट तो कर रही है वो ये एग्री, लेकिन कितना रेडिएट कर रही है ये डिपेंड करता है। तो सबसे फर्स्ट फैक्टर है कलर पे, उस चीज़ का कलर कैसा है तो उस पर डिपेंड करता है ये। नेक्स्ट नेक्स्ट है उसका सरफेस टेम्परेचर, उसका सरफेस का टेम्परेचर कितना है। और third one is surface area, वो कितना बड़ा है। अब मैं आपको छोटी सी एग्जांपल दे देता हूँ। मैं सरफेस, आपने सुना होगा अक्सर गर्मियों में हम काफ़ी डार्क कपड़े पहनते हैं, ब्लैक क्लॉथ्स पहनते हैं। अब ब्लैक हम क्यों पहनते हैं, क्यों? क्योंकि black colour is a good absorber. अब वो दिन के ऊपर जब दिन के वक्त उस पर जब सूरज की रोशनी पड़ती है, रेडिएशंस पड़ती हैं, वो उस रेडिएशन को अपने अंदर क्या कर लेता है, अब्जॉर्व कर लेता है। पहली बात ब्लैक तो क्या करता है, अब्जॉर्व करता है, एक अच्छा अब्जॉर्बर है। तो आपका कपड़ा गर्म हो जाएगा, दिन के वक्त आप गर्मी फील करेंगे। फिर रात को क्या काम करता है वो, तो वो जो कपड़ा अपने अंदर, अब black colour is also a good emitter, वो इमिट भी अच्छी करता है। रात को जब सर्दी हो जाएगी तो ब्लैक कलर फिर अपनी हीट इमिट करना शुरू कर देगा। वो इमिट करेगा तो ज़ाहिर बात है वो कपड़ा आपने अपने जिस्म में पहना हुआ है, आपके जिस्म भी तब भी गर्म रहेगा। तो ब्लैक कलर आप देखिए, और सेम अगर हम सर्दियों में पहनेंगे उसका नाम क्या है, कोई लाइट सा कलर, तो वो इतना फ़ायदेमंद नहीं देगा, यानी कि ना वो अच्छा अब्जॉर्बर होगा, मे बी वो रिफ्लेक्टर हो जाए, हमें और सर्दी लगे। और सेम गर्मियों में काले कपड़े पहनना बेटा फिर तो फिर क्या कहते हैं ना, वो जिगरा ही चाहिए उसके लिए। तो बच्चों ये है कि कलर का बहुत इफेक्ट करता है कि अब्जॉर्बर क्या है, रिफ्लेक्टर क्या है, ठीक है। उसके बाद आपने अक्सर कार्स देखे होंगे जो ब्लैक कलर्स होती हैं वो ज़्यादा कार्स बहुत जल्दी गर्म हो जाती हैं। और जो अब अक्सर जो फॉरेन कंट्रीज़ में ट्रेंड है, पाकिस्तान में भी है, कि उन्हें मेटालिक सा कुछ कलर दे देते हैं, क्या कहते हैं उसे, शाइनिंग कलर जो भी है, what ever the word is, वो देते हैं। क्यों? ताकि वो हीट रिफ्लेक्ट करते रहे, कार गर्म ना हो।
उसके बाद है सरफेस टेम्परेचर। अब जितना ज़्यादा उस चीज़ का टेम्परेचर होगा, मुझे फिर भूल गया है सन की सरफेस का टेम्परेचर, मुझे अब ज़हन में नहीं आ रहा, लेकिन है कि जिस सरफेस का टेम्परेचर जितना ज़्यादा होगा वो उतनी ही ज़्यादा रेडिएशन इमिट करेगा। मैं एग्जांपल देता हूँ, मैंने आपको वो दोनों एक आइस और आइस की दे दी मैंने, ठीक है ना। इसका टेम्परेचर था माइनस ट्वेंटी, इसका था माइनस थर्टी, तो दोनों का कहाँ पे आके रुक गए, जब दोनों का ट्वेंटी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड हो गया। लेकिन इमेजिन करें कि एक ऐसी चीज़ है या कोई आइस ब्लॉक ले लें जिसका टेम्परेचर माइनस थर्टी है, इसके पास मैं रख देता हूँ कोई मटीरियल रख लेता हूँ जिसका टेम्परेचर है वन थर्टी डिग्री, तो ये क्या करेगा इन दोनों को, अब वन थर्टी है ये तब तक इसको हीट एनर्जी ट्रांसफ़र कर दे देगा जब दोनों का टेम्परेचर होके फिफ्टी फिफ्टीन होके डिवाइड ना हो जाए। तो यानी कि जितनी ज़्यादा आप गर्म होंगे उतनी ज़्यादा आप हीट एनर्जी इमिट करेंगे। अब आपके सराउंडिंग में भी इमिट करता है कि भाई आपकी बॉडी का टेम्परेचर है थर्टी सेवन, आपका सराउंडिंग का टेम्परेचर भी है थर्टी सेवन, तो फिर आपकी इमिट नहीं होगी। Temperature difference must be there. Third one is surface area, कि आपका एरिया कितना, अब सन बड़ा है तो ज़्यादा हीट एनर्जी इमिट करेगा। इमेजिन करें कि अगर सन का साइज छोटा होता तो उसने हीट एनर्जी भी, बेशक अंदर का टेम्परेचर वही का वही है, मैं साइज की बात कर रहा हूँ। एक और अच्छी एग्जांपल ले लेते हैं, एक घर में छोटा हीटर लगा दो आप, एक घर में आप बहुत बड़ा हीटर लगा दो, तो मुझे बताओ कि इस हीटर का भी वही टेम्परेचर है हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड कर लें, वो वो हीट फेंक रहा है जो भी गर्मी कर रहा है, इसका भी है, लेकिन क्या है कि इसका एरिया ज़्यादा है तो इस वजह से इसका रेडिएटिंग इमिट भी क्या होगी, वो ज़्यादा हो जाएगी। तो बच्चों ये थी हमारी, इसका नाम क्या है, ये कुछ फैक्टर्स थे कि जिन पे रेडिएशन डिपेंड करती है। फिर साइंटिस्ट ने एक एक्सपेरिमेंट किया, वो अभी हम इस वीडियो में देखेंगे। उस एक्सपेरिमेंट से पता चला कि अच्छा ये बात तो ठीक है, ये वर्ड्स सब तो सुनने में तो अच्छी लग रही है, लेकिन यार प्रैक्टिकली ये चीज़ कैसे है। <coughs> तो साइंटिस्ट ने क्या किया बच्चों, उन्होंने एक ब्लॉक बॉक्स ले लिया जिसे कहते हैं हम लेस्ली क्यूब, एक क्यूबिक शेप ब्लॉक ले लिया जिसे हम कहते हैं लेस्ली क्यूब। अब हमें पता है क्यूब की सारी की सारी साइड्स आपस में क्या होती हैं, बराबर होती हैं। लेस्ली क्यूब के अंदर हमने क्या कर लिया जी, इनसाइड यहाँ पे एक होल क्रिएट कर लिया, ये इसके अंदर की वीडियो चीज़ बना रहा हूँ मैं। इसके अंदर हमने डाल दिया वाटर डाल दिया या हॉट वाटर डाल दिया, जो आप कह लें। अब लेस्ली क्यूब की जो चार की चार साइड्स थी, ये वाली साइड, क्यूब की तो छः साइड्स होते हैं, लेकिन आप ऊपर नीचे वाली को छोड़ दें, ये वाली साइड इसको ब्लैक कलर कर दिया, इसको वाइट कर दिया, ठीक है जी, वाइट कलर कर दिया, इसे कोई और कलर कर दिया, और बैक साइड पे हमने उन्होंने शाइनी सरफेस कर दी। अब हमने लेस्ली क्यूब को और साथ में हमने क्या लगा दिया जी, यहाँ पे एक रेडिएटेड डिटेक्टर लगा दिया हमने, रेडिएटर रेडिएशन डिटेक्टर।
और साथ हमने लगा दिया गैल्वेनोमीटर। अब क्या होगा कि जैसे हमने हॉट वाटर लेस्ली क्यूब में फिल किया तो हमने देखा कि जो रेडिएशन डिटेक्टर था वो कुछ अजीब तरह की चीज़ें ना शो करना शुरू कर दिया कि अब डिटेक्टर था हर सरफेस से डिफरेंट वैल्यूज़ डिटेक्ट कर रहा था। अब मैं अगर इसका ग्राफ बनाऊँ तो पहले पे लिखता हूँ मैं dull black shiny surface, black लिख देता हूँ मैं, ठीक है, ताकि टाइम वेस्ट ना हो। यहाँ पे ऊपर सरफेस ब्लैक, फिर आ गई हमारे पास कलर, कलर के बाद हमारे पास आ गई बच्चों वाइट, वाइट के बाद आ गई हमारे पास शाइनी सरफेस, सिल्वर कर लिया। तो फिर जब हमने इसके अंदर पानी डाला तो सबसे हमने देखा कि कौन सा ज़्यादा अच्छा अब्जॉर्बर था। तो हमने देखा कि ब्लैक सबसे ज़्यादा इसने अब्जॉर्ब किया है, क्योंकि हमें ब्लैक पे गया हूँ तो हमें कम एनर्जी मिली है। कलर्ड एक अच्छा अब्जॉर्बर था, नॉर्मल अब्जॉर्बर, गुड अब्जॉर्बर था। वाइट जो था बैड अब्जॉर्बर था, और जो सिल्वर था ये फर्स्ट अब्जॉर्बर था, इसने कोई चीज़ अब्जॉर्ब की नहीं। फिर हमने क्या किया कि इन सारे सरफेस के ऊपर हमने जब ना हीट एनर्जी डाली या लाइट डाली या हीट एनर्जी डाली तो हमने देखा कि कौन सा बेस्ट एमिटर है। तो ब्लैक भी बेस्ट एमिटर था, यानी कि जब वो कलर्ड भी गुड एमिटर था, वाइट बैड एमिटर था, यानी कि वो एमिट करता है ना, अब्जॉर्ब भी नहीं करेगा तो फिर उसने एमिट क्या करनी है। और जो सिल्वर था ये वर्स एमिटर था, जब ज़ाहिर बात है वो अब्जॉर्ब भी वर्स कर रहा है तो हमें बेचारे के पास क्या रह जाएगा एमिट करने के लिए। फिर डन आता है हमने रिफ्लेक्टर। जब हमने इनके ऊपर लाइट पास फेंकी तो इसने बिल्कुल रिफ्लेक्ट नहीं किया, इसने बहुत माइनस रिफ्लेक्ट किया, ये इसने बस आधा गुड थोड़ा बहुत रिफ्लेक्ट किया होगा और इसने सारा रिफ्लेक्ट कर दिया। तो इससे पता चला कि हमें जो शाइनी सरफेस हैं वो हमें गर्मियों में फ़ायदेमंद होती हैं। क्यों? क्योंकि ना वो अच्छी अब्जॉर्बर हैं। यहाँ पे लिख रहा होता हूँ मैं, ये अब्जॉर्बर लिख दूँ, एक मिनट, अब्जॉर्बर लिख लेता हूँ मैं, इमिटर लिख देता हूँ मैं, और यहाँ पे रिफ्लेक्ट। तो शाइनी सरफेस ना तो अच्छी अब्जॉर्बर है ना अच्छी इमिटर है, सिर्फ अच्छी क्या है, रिफ्लेक्टर है। तो हमें और गर्मियों में क्या है कि ये अच्छा अब्जॉर्ब भी करेंगी, अच्छा इमिट भी करेंगी और अच्छा और वर्स रिफ्लेक्ट करेंगे। तो बच्चों ये था हमारा यानी कि लेस्ली क्यूब का एक्सपेरिमेंट था। तो नेक्स्ट इसका जो अगर सब टॉपिक है वो है ग्रीन हाउस इफेक्ट, वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। सो टिल then अल्लाह हाफिज़, सी you, bye bye.